Hello and welcome friends, मैं हूं आकाश और आप देख रहे हो learnex, आप सीखते हो English through Hindi. Welcome to one more English lesson. मेरे पिछले लेसन में मैंने आपको सिखाया था कि पास्ट परफेक्ट टेंस को सही तरीके से कैसे यूज करना है। हम पास्ट परफेक्ट तब यूज करते हैं जब हमें कोई भी दो एक्शंस जो पास्ट में खत्म हो चुकी है उनके बारे में जब बताना हो तब हम यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस, यानी कि हम had का यूज करते हैं। पर जब कोई एक्शन जो पास्ट में होती रही, एक लंबे समय तक होती रही और पास्ट में ही खत्म हो गई, ऐसे इवेंट या ऐसी सिचुएशन को इंग्लिश में कौन से टेंस के साथ डिस्क्राइब करेंगे? तब हम यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। और इंग्लिश लर्नर्स अक्सर इस टेंस को यूज करते वक्त गलती करते हैं क्योंकि हम इस टेंस को बनाने के लिए यूज करते हैं Had been. और आज हम यही समझेंगे कि Had been को कॉन्वर्सेशंस में कैसे यूज किया जाए, क्योंकि जब भी आप बातचीत करोगे तब आप ग्रामर की बुक लेके अपना कॉन्वर्सेशन तो नहीं करोगे या बातचीत नहीं करोगे, आपको तुरंत याद आना बहुत जरूरी है। और आज हम यही सीखेंगे, that is we will learn functional grammar. अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आप मेरा एक भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेसन की, जहां हम सीखेंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को कैसे यूज करेंगे। तो जैसे कि मैंने बताया कि आज हम समझेंगे कि had been को कैसे यूज किया जाए और had been use होता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tenses में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहां पर एक लड़की है, ओके, वो इंग्लिश पढ़ रही थी और कब तक पढ़ रही थी? जब तक वो दिल्ली नहीं पहुंची, राइट। वो दिल्ली आई है, दिल्ली का इंडिया गेट है। दो एक्शंस है, इंग्लिश पढ़ रही थी और वो दिल्ली आ चुकी है, और इस बारे में मैं अभी प्रेजेंट में बता रहा हूं, राइट। सेंटेंस कैसे बनेगा? She had been studying English for 2 years before she went to Delhi. Delhi जाने के पहले से, 2 साल पहले से वो इंग्लिश पढ़ रही थी। आपको एक चीज का यहां पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। एक एक्शन है जो लगातार हो रही थी और ऐसी एक्शंस को बताने के लिए हम यूज करते हैं Had been, हम यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। आप यूज करोगे had been plus the present participle, ING form of the verb हम यूज करते हैं Had been के साथ पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को बनाने के लिए।
राइट? और उसके बाद का जो एक्शन मुझे बताना है उसके लिए मैं यूज करूंगा simple past tense. I hope this is clear. चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं ताकि आप परफेक्टली समझ जाओ कि past perfect continuous tense को कैसे यूज करते हैं। यह है करण, और करण 6 घंटे पहले अपने घर के लिए निकला, ट्रैफिक बहुत था, 6 घंटे बाद वो घर पहुंचा और उस बारे में मुझे अभी बताना है, तो मैं सेंटेंस कैसे बनाऊंगा? By the time Karan arrived home he had been driving for 6 hours, right? जब तक करण घर पहुंचा वो 6 घंटे लगातार गाड़ी चला रहा था क्योंकि शायद बहुत ज्यादा ट्रैफिक था। Again he had been driving, had plus been plus the ing form of the verb, और सिंपल पास्ट का एक वर्ब यहां पर यूज हुआ है, पास्ट सिंपल और past perfect continuous tense. तो चलिए समझते हैं कि हम past perfect continuous tense को बनाने का फॉर्मूला क्या है। हम पहले लगाते हैं सब्जेक्ट, उसके बाद आएगा Had Been, उसके बाद आएगा present participle, that is the ing form of the verb, और उसके बाद आपका बाकी का sentence. He had been studying English for 2 years, हमने सबसे पहले एग्जाम्पल में देखा था। बहुत ही सिंपल है। जब भी आपको कोई बात बतानी हो जो पास्ट में लगातार चल रही थी, वो खत्म हो चुकी है और उसके बाद एक और एक्शन हुआ, तब आप यूज करोगे past perfect continuous tense. Simple to understand. एक और बात, Had Been कभी भी सब्जेक्ट के साथ चेंज नहीं होगा। जैसे हमने पास्ट परफेक्ट टेंस में पिछले लेसन में देखा था कि had सब्जेक्ट के साथ चेंज नहीं होता है, सिमिलरली Had Been कोई भी सब्जेक्ट हो, ही हो, शी हो, इट हो, वी हो, दे हो, वो Had Been ही रहेगा। क्लियर? चलिए बढ़ते आगे, कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। She decided to buy a new car because her old one had not been working for weeks. 2 हफ्तों से उसकी गाड़ी नहीं चल रही थी या ज्यादा हफ्तों से उसकी गाड़ी नहीं चल रही थी, तो उसने ऑलरेडी डिसाइड कर लिया कि वो नई गाड़ी लेगी। दोनों एक्शंस है, पर एक एक्शन लगातार चल रहा था, गाड़ी खराब थी, और सेकंड एक्शन उसने डिसाइड कर लिया। Clear? I decided to do a COVID test after I had been feeling unwell for a few days. और ये हकीकत बात है, I did my COVID test, negative आया, बट अगेन मैं लगातार बीमार था, कॉफ था, ऑलमोस्ट लाइक 5-6 दिन में बीमार था और इसीलिए मैंने क्या किया, डिसाइड किया, कोविड टेस्ट कर लिया, दोनों एक्शंस खत्म हो चुकी है, पर एक एक्शन लगातार चल रही थी, मैं बीमार चल रहा था। Clear? I had been exercising until I broke my leg. मैं एक्सरसाइज कर रहा था कई हफ्तों से, अंटिल मेरी टांग में एक फ्रैक्चर हुआ, टांग टूट गया, until I broke my leg. I hope this is clear. चलिए बढ़ते आगे। यहां पर दो इमेजेस है, एक जो करण 2 घंटे पहले ऑफिस से निकला, जिसके बारे में मैं अभी बता रहा हूं, और दूसरी इमेज में करण अगेन 2 घंटे पहले ऑफिस से निकला, वो घर पहुंच चुका है और उसके बारे में मैं थोड़ी देर के बाद बता रहा हूं, राइट। ये मैं प्रेजेंट में बता रहा हूं कि वो घर पहुंच चुका है और ये मैं थोड़ी देर के बाद, मतलब दो पास्ट की एक्टिविटीज में बता रहा हूं। सेंटेंसेस कैसे बनेंगे? I am really tired, I have been driving for 2 hours. Karan कहता है कि मैं वाकई थक गया हूं, I have been driving for 2 hours. वो घर बस पहुंचा और अपनी वाइफ से बोल रहा हूं I am really tired, मैं बहुत थक चुका हूं क्योंकि मैं 2 घंटे से गाड़ी चला रहा हूं। पर अगर वो घर पहुंचा और उसकी वाइफ कहीं बाहर गई थी और वो फिर आई और फिर अगर उसे बता रहा है तो वो कहेगा I was really tired, I had been driving for 2 hours. यहां पर हमने यूज किया है have been और यहां पर हमने यूज किया है Had Been. ये डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। जो पहला सेंटेंस है वो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का, ठीक है, क्योंकि वो एक एक्शन को उस समय बता रहा है, उसमें वो क्या फील कर रहा है वो बता रहा है, और क्यों फील कर रहा है, जो पास्ट में एक्शन हुई उस वजह से फील कर रहा है। ऐसे सेंटेंसेस में हम यूज करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट continuous tense, जब भी आप प्रेजेंट में बात कर रहे हो और जो चीज लगातार हो रही थी। और सेकंड में अगर आप देखो तो ये है past perfect continuous tense, दोनों एक्शंस खत्म हो चुकी है, राइट। जनरली ये गलती होती है कि हम have been की जगह Had Been यूज कर देते हैं। I am really tired, I had been driving for 2 hours, वो गलत होगा। I was really tired, ठीक है, this is the verb, I am really tired present में है, I was simple past में है। तो ये डिफरेंस आपको समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। Have been कहां यूज करना है और Had Been कहां यूज करना है। दोस्तों हमेशा की तरह अब बारी है एक क्विज की, और ये क्विज काफी इंटरेस्टिंग है। मैं चाहता हूं कि इसके आंसर्स आप कमेंट्स में लिखिए।
राइट, यहाँ पर अगर आप देखो कुछ सेंटेंसेस है जहाँ पर उनको नंबर दिया है 1, 2, 3, 4 और 5, और यहाँ पर है A, B, C, D और E, और दोनों सेंटेंसेस इनकम्प्लीट है। आपको फर्स्ट कॉलम के सेंटेंसेस को सेकंड कॉलम के सेंटेंसेस से मैच कर कर पूरा सेंटेंस बनाना है। चलिए पहला हम खुद सॉल्व करते हैं। The floor was soaking wet, floor काफी गिली थी। Why? Because it had been raining all day. मतलब फर्स्ट का आंसर है 1C। तो आपको यही करना है, 2 के आगे A, B, C, D, E जो भी आपको सही आंसर लगे वो लिखना है। 3 जो भी रहेगा वो आपको कमेंट्स में मुझे लिखकर बताना है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपने past perfect continuous tense को कैसे यूज करना है सही तरीके से, that is had been को कैसे यूज करना है वो समझा है, have been कहाँ यूज करना है और had been कहाँ यूज करना है ये भी आपने समझ लिया है। अगर आपने मेरा इसके पहले का वीडियो जहां पर मैंने सिखाया था कि पास्ट परफेक्ट टेंस को कैसे यूज करना है नहीं देखा है तो आप उसे जरूर देखिए, क्योंकि ये दोनों लेसन्स बहुत ही जरूरी है, क्योंकि ये दोनों tenses हम हमारी कॉन्वर्सेशन में यूज करते हैं। मैं आपसे जल्द मिलूंगा एक और नए इंग्लिश लेसन में। तब तक as usual keep learning English, keep practicing English and take care.